हेलो दोस्तों, आप सभी का फिर से मैं स्वागत करता हूं अपने channel long term shares LTS में। आज हम बात करेंगे हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजी के बारे में। कुछ वीडियोस जो हमने पहले बनाए थे हैप्पीएस्ट माइंड्स में, हालांकि हमने आईपीओ में भी अपडेट किया था, तो इसका मैं इशू प्राइस बता दूं, एक सौ छाछठ रुपये के प्राइस पे जो है पर शेयर वन सिक्सटी सिक्स रुपीज़ के प्राइस पे आईपीओ आया था। किसी को मिला होगा, किसी को नहीं मिला होगा। डबल पे ओपनिंग हुई थी, काफ़ी अच्छे इसमें जो है सब्सक्रिप्शन हुआ था। इस पर फिर हमने सामान्यतः चलती रही, काफ़ी थोड़ी सी गिरावट भी हुई। फिर हमने एक वीडियो बनाया था तीन महीने पहले, सितंबर में इसकी लिस्टिंग हुई थी, कि नई लिस्टेड ये कंपनी जिस दिन टीसीएस इन्फोसिस का दस परसेंट भी हो जाएगी आप करोड़पति बन जाएंगे। महज ये जो थंबनेल होता है ये आकर्षण के लिए होता है, किसी कंपनी के बारे में आप जानने की कोशिश करें। उस समय इसका स्टॉक प्राइस चल रहा था तीन सौ पंद्रह रुपये नवंबर में, और उसके पश्चात वो जब वीडियो बनाया तो बहुत सारे लोगों ने बोला कि इनके जो प्रमोटर्स हैं काफ़ी वृद्ध हैं, बहुत बहुत एजड हैं। तो कुछ लोगों ने कहा कहीं उनके बाद कंपनी को कौन देखभाल करेगा, तो बहुत सारे लोगों का जो है ऐसा एक कमेंट्स था। तो मैंने उस पर फिर दोबारा वीडियो बनाया था कि सूता जी भले ही वृद्ध हैं लेकिन कंपनी जवान है। ये करीब दो महीने पहले, ठीक है, वो तीन महीने पहले या दो महीने पहले, उस समय इसका प्राइस था उसी के आसपास तीन सौ पचपन रुपये के आसपास प्राइस ट्रेड कर रहा था। हमने दो वीक पहले एक वीडियो बनाया था, अभी भी मौका है हैप्पीएस्ट माइंड्स, क्या यह बनेगी टॉप की आईटी कंपनी। तो इस प्रकार से हमने अनेक वीडियो बनाए और जिन्होंने लिया होगा या नहीं लिया होगा उनकी अपनी सोच। तो समय समय पे हमने इस कंपनी के बारे में आपको अपडेट किया है। आज जो इसका स्टॉक प्राइस है करीब पाँच सौ चौबीस रुपये की प्राइस पे ट्रेड हो रहा है। अभी बज रहे हैं डेढ़ बजे हैं करीब, आठ परसेंट ज़्यादा की तेज़ी है, आप नौ परसेंट भी कह सकते हैं, eight point six three percent है और काफ़ी अच्छा खासा जो है भागा है। आप देखिए जो इसकी मार्केट कैपिटल हो चुकी है सात हज़ार करोड़ की हो चुकी है। अभी भी स्मॉल कैप है, आईटी की कंपनी है और जो इनके प्रमोटर थे विप्रो में भी काम कर चुके हैं और भी अन्य कंपनियों में काम कर चुके हैं, काफ़ी लंबे समय तक रहे। फिर उन्होंने जो है कुछ अपनी टीम बना के इस कंपनी की स्थापना की थी कई वर्षों पूर्व और इसकी लिस्टिंग सौभाग्य से अभी हुई है सितंबर में। अब यहाँ पे देखिए जो एंट्री पॉइंट दिखा रहा है तो इतनी ज़्यादा इसमें ख़रीदारी हो चुकी है, ओवरबॉट जोन पे शो कर रहा होगा आरएसआई वगैरह। पी रेशियो अभी भी देखिए 24 का है, पीबी रेशियो है 7.99 का, जबकि सेक्टर का पी है 31 का और सेक्टर का पीबी रेशियो निकल के आ रहा है 7.67 का। जाहिर सी बात है जब आईपीओ का आया था 167, उसके पश्चात फिर डबल हुआ, डबल से आज पाँच सौ अट्ठाईस रुपये के प्राइस पे ट्रेड हो रहा है। जिनके पास आईपीओ के समय के अलॉटमेंट रहे होंगे, जो होल्ड है उस समय से, तो उनको काफ़ी अच्छा खासा मुनाफा हुआ, कई गुना हो चुका है उनका पैसा। परंतु जिन्होंने लिस्टिंग के बाद गिरावट में भी लिया होगा उनको भी आज की तारीख में काफ़ी अच्छा खासा फ़ायदा हो रहा है। एक महीने में देखते हैं तो करीब 25% के जो है रिटर्न अभी भी दिखाई दे रहे हैं, 25% कम नहीं होता। आप उनसे पूछिए कि जो फिक्स डिपॉजिट करते हैं और साल भर इस प्रतीक्षा में कि जो है हमें 6% रिटर्न मिल जाए, रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल जाए, तो शेयर मार्केट में अगर कोई अच्छी कंपनी भी निवेश करता है, बढ़िया कंपनियों में, तो अगर उनको एक महीने के अंदर 25%, मुझे लगता है कुछ कंपनियां तो डबल भी हो जाती हैं। समय समय पे बातचीत हम लोग करते रहते हैं अलग अलग स्टॉक्स पे। देखिए यहाँ पे जो इस साइट के एनालिस्ट्स हैं उन्होंने अपना अनुमोदन दिया है 100% कि people can buy this stock, investors can buy this stock. ये मैं TICKERTAPE की साइट पे देख रहा हूँ, आप लोग भी चाहें तो इसको जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगा। आप भी किसी स्टॉक के बारे में, उस कंपनी के बारे में आप फंडामेंटल सारी चीज़ें चेक कर सकते हैं। इसका ऐप जो है आप इंस्टॉल कर सकते हैं मोबाइल पे। 2017 में जो इसका रेवेन्यू 27% बढ़ के आया था, प्रॉफिट में ज़रूर यहाँ पे 22% का लॉस था, परंतु 2017-18 में अगर देखें रेवेन्यू में इनके 3.5% से ज़्यादा की ग्रोथ थी, लेकिन प्रॉफिट में जो है सीधे 400% के आसपास का नुकसान था। और फाइनेंशियल ईयर 2018 एंड 19 में देखें 30% का जो है अप है रेवेन्यू, प्रॉफिट में करीब 208% की तेज़ी है। फाइनेंशियल ईयर 19-20 में अगर हम देखते हैं 18% ज़्यादा का रेवेन्यू में जंप है, लेकिन प्रॉफिट में यहाँ पे 404% की जंप दिखाई दे रही है। फिर कंपनीज में आप देख सकते हैं टीसीएस हो गया, इन्फोसिस हो गया, एचसीएल टेक हो गया, विप्रो हो गया, टेक महिंद्रा हो गया, तो इसी कैटेगरी की ये भी कंपनी है। कुछ क्वार्टर के नंबर्स हम देख लेते हैं। देखिए दिसंबर, अगर हम पिछले क्वार्टर से इस क्वार्टर में कंपैरिजन करें, क्योंकि बहुत पास में हम नहीं जाएंगे, पिछले क्वार्टर से अगर हम कंपैरिजन करें टोटल जो रेवेन्यू रहा है एक सौ सत्तासी करोड़ के आसपास, वो बढ़ के हो गया दिसंबर 2020 में करीब 201 करोड़ के आसपास। इसी प्रकार से अगर हम नेट इनकम देखते हैं तो पिछले क्वार्टर में था चौंतीस चौंतीस करोड़ के आसपास, जो कि 42 करोड़ हो गया है इस क्वार्टर में। तो क्वार्टर दर क्वार्टर काफ़ी अच्छी ग्रोथ दिखाई दे रही है। अगर हम इंस्टीट्यूशंस की बात करें जो होल्डिंग्स है, तो प्रमोटर्स के पास तो यहाँ पे 53.25% की होल्डिंग है। उसके बाद म्यूचुअल फंड्स इसमें 6.17% है, एफ आई आई इसमें 7.51% है और रिटेल भी है 33% के आसपास। कोई भी शेयर गिरवी नहीं है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड अगर देखते हैं तो 42% का है, जो कि ये दर्शाता है कि कंपनी कहीं ना कहीं जो भी आमद होती है उसको जो है अगेन व्यवसायीकरण करने में उसमें भी अच्छा खासा रिटर्न बना लेती है 42% के आसपास। रिटर्न ऑन इक्विटी भी देखिए 83% के आसपास यहाँ पे, जो कि एक शानदार है और दो रुपये पर शेयर की फेस वैल्यू ही याद रखिएगा। रही बात डिविडेंड की, चूंकि न्यूली लिस्टेड कंपनी है, अब देखते हैं प्रमोटर देना शुरू करते हैं या नहीं करते हैं, ये उन पर निर्णय है। लेकिन जो आईटी की कंपनियां हैं, जो आईटी सॉफ्टवेयर की कंपनियां, चाहे टीसीएस हो, चाहे विप्रो हो, चाहे इन्फोसिस हो, मैं अगेन यहाँ पे अनुमान लगा रहा हूँ कि आने वाले समय में ये कंपनी भी जो है डिविडेंड बांटना शुरू करेगी और समय समय पर जब बहुत बड़ा जब बहुत बड़ा प्राइस हो जाएगा तो हो सकता है कि बोनस भी दे, क्योंकि आईटी की जो कंपनियां वो देती हैं, चाहे इन्फोसिस हो, चाहे विप्रो हो, चाहे टीसीएस हो।
तो दोस्तों गुजारिश है आपसे कि अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलना शुरू हो जाए। क्योंकि समय समय पे आप जो है कमेंट के माध्यम से आप अपने फेवरेट स्टॉक्स के बारे में जानना चाहते हैं तो कभी-कभी मैं उनके वीडियोस बना दिया होता हूं तो आपको भी मालूम पड़ जाएगा अगर आप थोड़ा सा मेरे वीडियोस में विजिट करेंगे। जैसे मैंने कल दीपक नाइट्राइट का बनाया था, उसके पहले बनाया था फाइन ऑर्गेनिक्स का, है ना। यहाँ पे छात्र छात्राओं के लिए बेस्ट तीन शेयर्स, आईपीओ, फिर Route Mobile, Prince Pipes, Bajaj Finance, Alkyl Amines, Dixon Technology, Home First Finance, Hindustan Foods, Aarti Surfactants. दस हज़ार में सात शेयर्स मैंने बताए थे मल्टी बैगर्स। और अगर आप नए निवेशक हैं तो ये वीडियो आपके लिए देख लीजिए। फिर इस प्रकार से हमने डिविडेंड फोकस करते हुए फिर हमने हैप्पीएस्ट माइंड के पहले बनाया था, जैसे हमने जिक्र किया। यहाँ पे देखिए हमने रूट मोबाइल का अगेन बनाया था। फिर यहाँ पे जो है गाड़ी बैटरी से चले या फ्यूल से, यहाँ पे मिंडा इंडस्ट्री के बारे में बताया था। मदरसन सूमी के रिक्वेस्ट आए हैं आप लोगों को, उसको मैं जल्दी कवर करूँगा। ई टी एफ्स क्या है, एक्सचेंज ट्रेडेड फंड्स, ये बहुत सारे लोग जानना चाहते हैं तो वो भी आप वीडियो देख सकते हैं। फिर देखिए S P I cards, F L India, India Mart, Aavas financiers, ये सारे वीडियोस के बारे में आप जान सकते हैं, ठीक है। प्लेलिस्ट में अगर आप विजिट करेंगे तो आपको डिविडेंड फोकस ओरिएंटेड जो है वीडियोस मिल जाएंगे, शेयर पोर्टफोलियोज मिल जाएंगे, न्यूली लिस्टेड कंपनियों के मिल जाएंगे, लाखों नए निवेशकों के लिए बेसिक ज्ञान यहाँ पे For Beginners करके है, और स्मॉल केसेस भी बना रखे हैं हमने portfolios, seven stocks for retired person, जो लोग बहुत ज़्यादा जोखिम नहीं ले सकते, सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड्स, या फिर इस प्रकार के हमने कई वीडियोस बनाए हैं। तो आपसे गुजारिश करें कि आप ज़रूर हमारे प्लेलिस्ट में या वीडियोस में विजिट कीजिए, अपने फेवरेट स्टॉक या कंपनी के बारे में आप जान सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।